हेलो एवरीवन, नमस्कार, welcome back to my channel pregnancy knowledge help. आज की इस वीडियो में आप ये जानेंगे कि गर्भावस्था के दौरान नाभि बाहर क्यों निकल आती है। जो नाभि बटन होती है वो काफ़ी महिलाओं की बाहर निकल आती है और ऐसे में ये क्या संकेत देती है। आप कमेंट करके हमें ये ज़रूर बताइए दोस्तों कि आपकी जो नाभि बटन है बाहर निकली है या फिर नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो आज का जो वीडियो है वो इसी टॉपिक पे होने वाला है। साथ ही इस वीडियो में आप ये भी जानेंगे कि अगर नाभि बटन में खुजली होती हो तो क्या करना चाहिए और नाभि बटन से क्या बेटा और बेटी होने का पता लगाया जा सकता है या फिर नहीं। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएगी। बस आपको क्या करना है कि वीडियो को पूरा देखना है। देखिए, वीडियो को आप पूरा देखेंगे तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। बस वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, अपनी होने वाली बेबी के लिए एक लाइक तो बनता है, तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और हाँ, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। गर्भावस्था में एक महिला के शरीर में बहुत से बदलाव आते हैं। इस दौरान एक गर्भवती महिला को मानसिक और शारीरिक परिवर्तनों से गुजरना पड़ता है। जैसे जैसे गर्भाशय विकसित होता है वैसे वैसे पेट भी बाहर निकलने लगता है और पेट के साथ साथ आपकी नाभि भी बाहर आने लगती है। प्रेगनेंसी में आपकी नाभि एम्बिलिकल कॉर्ड गर्भनाल से बच्चे की नाभि को जोड़ता है। बच्चे की ग्रोथ यानी कि बच्चे की डेवलपमेंट के साथ साथ प्रेशर बढ़ने से भी आपकी जो नाभि बटन होती है वो बाहर की तरफ निकल आती है। तो ऐसे में आप समझ सकते हैं कि गर्भावस्था के दौरान नाभि का बाहर आना, नाभि का बाहर निकलना पूरी तरह से सामान्य होता है। खास करके प्रेगनेंसी के तीसरी तिमाही में नाभि बटन आपकी बहुत ज़्यादा उभर कर बाहर निकल आती है, मतलब बहुत ज़्यादा बाहर दिखाई देने लगती है। खास करके प्रेगनेंसी के तीसरी तिमाही में ये चीज़ ज़्यादा देखने को मिलती है क्योंकि आपके गर्भ में बहुत ही कम जगह रहती है, बहुत ही स्पेस कम रह जाता है और बच्चे को ज़्यादा जगह तो मिलती नहीं है, तो बहुत ज़्यादा दबाव पड़ता है, बहुत ज़्यादा अंदर से दबाव पड़ने लगता है, जिसकी वजह से आपकी नाभि जो बटन होती है वो बाहर निकल आती है। यहाँ पर एक बात ध्यान रखनी है आपको कि आपको कितनी भी खुजली होती हो नाभि पर तो आपको खुजलाना नहीं है। खुजलाएंगे तो आपकी इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे और इन्फेक्शन हो जाता है तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। तो आप एक काम करिए, आप अपनी नाभि बटन पे जैतून का तेल लगा सकती हैं या फिर नारियल का तेल लगा सकती हैं। इससे आपको खुजली में बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। अगर आपकी नाभि बटन में बहुत ज़्यादा गंदगी सी जम गई है, बहुत ज़्यादा गंदगी दिखाई दे रही है, तो भी आपको क्लीन नहीं करना है, बिल्कुल भी आपकी नाभि बटन से आपको छेड़छाड़ नहीं करनी है। ये गलती आपको बिल्कुल नहीं करनी है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब बात आती है कि प्रेगनेंसी के टाइम पर बहुत ज़्यादा बाहर निकल आती है जो नाभि बटन, उसका क्या संकेत होता है। लेकिन काफ़ी महिलाओं की नॉर्मली रहती है तो क्या संकेत होता है और ऐसा क्यों होता है, तो दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। अगर आपकी जो नाभि बटन थी वो प्रेगनेंसी से पहले ही कम निकली हुई थी, मतलब ज़्यादा दिखाई नहीं देती थी, अंदर की साइड रहती थी। तो क्या होता है, जैसे जैसे आपकी गर्भावस्था आगे बढ़ती है तो आपकी नाभि बटन ज़्यादा बाहर नहीं निकलती है। लेकिन जिन महिलाओं की गर्भावस्था कंप्लीट होने से पहले ही नाभि बटन बहुत ज़्यादा बाहर दिखाई देती थी, तो उन महिलाओं की खास करके नाभि बटन बहुत ज़्यादा बाहर निकल आती है, क्योंकि उन महिलाओं की पहले से ही ज़्यादा दिखाई देती थी, प्रेगनेंसी से पहले ही ज़्यादा दिखाई देती थी, ठीक है। तो यही इसका कारण है, यही आपको समझना है। इसीलिए हर महिला की एक जैसी नाभि बटन दिखाई नहीं देती है। और यहाँ पर मैं एक बात आप लोगों से कहना चाहती हूँ कि नाभि बटन से आप बेबी बॉय या फिर बेबी गर्ल के बारे में बिल्कुल पता नहीं लगा सकते। मैंने आपको बहुत ही बारीकी से समझाया कि ऐसा क्यों होता है, किस लिए होता है, सब कुछ बताया है ताकि आपके डाउट क्लियर हो सके, ठीक है। तो आशा करते हैं गाइस आप लोग समझ गए होंगे। अगर इस वीडियो से आपको हेल्प मिलती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye, जय हिंद।